स्वागत है दोस्तों आप सभी का मेरे इस YouTube channel पे। आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं, आज walkthrough करेंगे, ठीक है। ये देखिए, ये जो आप देख रहे हैं आगे से फ्रंट पे दो दुकान है, ठीक है। ये बीच में पैसेज दे दिया गया है, अंदर में 4 bhk का मतलब रूम ये बना, घर बना हुआ है, ठीक है। हम आपको चलिए अंदर में चलते हैं। ये सबसे पहले समझ लीजिए, ये दुकान हो गया एक। सबसे पहले फ्रंट में आपको ये दुकान मिल जाता है, सेकेंड इस साइड दुकान मिल जाता है, और ये 6 फीट का पैसेज रखा गया है। इस पैसेज से हम लोग अंदर की तरफ आएंगे, ठीक है। इस पैसेज की तरफ अंदर की तरफ आने के बाद दुकान के बाद राइट साइड में, यानी आपको दक्षिण साइड में ये पूरा सीढ़ी मिल जाता है, ठीक है। दक्षिण साइड में ये सीढ़ी बनाया गया है, सीढ़ी भी आपको 3 फोल्ड है, ठीक है। ये फर्स्ट हम लोग यहाँ से 3.5 फीट का यहाँ पे लेंथ रखा गया है। ये स्टेप चढ़ने के बाद, ठीक है, एक बीच में एक स्टेप जोड़ा गया है, ठीक है, बीच में, और उसके बाद फिर ऊपर की तरफ ले जाया गया है। ये था हमारा स्टेयर। और इस साइड आपको रूम निकाल दिया गया है। ये रूम है, रूम भी बहुत अच्छा है, आप देख सकते हैं। रूम का साइज़ आपको ये 10.5 फीट ऐसे ऐसे है, ठीक है। और ये आपको मिल जाता है 11 फीट, 10.5 बाई 11 का एक ये बेडरूम है। और अंदर की तरफ चलते हैं तो ये बड़ा ऐसा डाइनिंग हॉल है, ठीक है। ये आपको ये वाला जो आप एरिया देख रहे हैं ये आपको 16 फीट है, ठीक है। 16 फीट बाई 14 फीट है। 16 फीट बाई 14 फीट का ये डाइनिंग हॉल रखा गया है। 16 फीट बाई 14 फीट का डाइनिंग हॉल है। फिर इसके लेफ्ट साइड में एक रूम दिया गया है, ये भी 10.5 बाई 11 है। ये 10.5 बाई 11 का एक रूम यहाँ भी दे दिया गया है। ये किचन है, ये किचन में आपको देख सकते हैं किचन, किचन का प्लेटफॉर्म वगैरह सब रेडी है। और ये इसका साइज़ हम बता देते हैं आपको। ये आपको ये लेंथ जो देख रहे हैं ऐसे ऐसे, ये हॉरिजॉन्टल में ये 11 फीट है और ये 7 फीट रखा गया है इस साइड, ठीक है। ये किचन था। आप किचन के बाद फिर इस साइड चलते हैं, यहाँ फिर आपको एक रूम मिल जाता है। ये रूम भी आपको 10.5 फीट का ही ये ग्रिड बना हुआ है, ठीक है। ये भी ग्रिड जो आप देख रहे हैं ये 10.5 फीट का है, 10.5 बाई 11 का है। ये पीछे वाला रूम फिर आपको बड़ा मिल जाता है। ये इस लाइन में 10.5 ही मिलेगा। और ये वाला जो आप देख रहे हैं ये 13 फीट मिल जाता है, यानी आगे जो दुकान है वो भी 10.5 बाई 13 और दोनों साइड का दुकान 10.5 बाई 13 का है। वैसे ही पीछे में ये रूम बड़ा भी हो गया है क्योंकि यहाँ पे टॉयलेट बाथरूम वगैरह सब निकाला गया है। ये देखिए, थोड़ा सा ये एरिया को डिप्रेस करके यहाँ पे बेसिन वगैरह लग जाएगा। उसके बाद यहाँ इस एरिया में बाथरूम बनाया जाएगा, यहाँ पे टॉयलेट कमोड बैठेगा। और ये पीछे के लिए बड़ा सा गेट दिया गया, पीछे भी अच्छा खासा, पीछे बहुत अच्छा एरिया जगह भी है, लोकेशन भी बहुत अच्छा है। तो ये था हमारा 4 bhk का walkthrough. अभी काम चल ही रहा है, काम फिनिशिंग मतलब अब इस पर प्लास्टर वगैरह होगा, उसके बाद आगे का काम फिर फर्स्ट फ्लोर पे बनेगा। तो फर्स्ट फ्लोर का भी मैं आप लोगों को वीडियो बना के दिखाऊंगा, ठीक है। तो उम्मीद है दोस्तों आप लोग को मेरा वीडियो पसंद आया होगा। अभी तक आप लोगों ने मेरे इस वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ लाइक भी कर दीजिए, शेयर भी कर दीजिए और सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि मैं आप लोग के लिए रोज़ाना ऐसी वीडियो लेके आता रहता हूँ। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.